हेलो फ्रेंड्स, आज lunch box series 8 है और इसमें मैं एकदम बढ़िया सी recipe लेकर आई हूँ। lunch box की एक बार आपके बच्चे आपने बना दिया ना तो उसका तो बार बार रिक्वेस्ट आएगा बनाने के लिए, पर उसके फ्रेंड्स भी बोलेंगे कि आंटी ये recipe आप बना के भेजो। इतनी टेस्टी ये recipe है और फिलिंग इसका एकदम यूनिक बनाया है। इसके साथ ही अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल में प्रेस कर लीजिए। यहाँ पे एक मिक्सिंग बोल के अंदर मैंने 1 कप कैप्सिकम लिया है, आधा कप ऑनियन लिया है, एक गाजर को कद्दूकस करके लिया है, हाफ कप स्वीट कॉर्न है और स्वीट कॉर्न कंपलसरी डालिए, उसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। 3 मिर्ची मैंने क्रश करके डाली है इसमें। 1 कप पनीर को ग्रेट कर लिया है और इतना ही चीज़ मैंने डाला है। आप दोनों की क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। धनिया डाला है खूब सारा, 1 teaspoon oregano, 1 teaspoon chilli flakes डाला है। ज़रूरत के अनुसार नमक डाल दीजिए। और यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर मैंने ताज़ा ही क्रश करके डाला है, आपके पास पाउडर पड़ा हो तो वो डाल दीजिए। इनको सबको अच्छे से मिला लीजिए। बस इतना ही हमें फिलिंग बनाना है, पर बहुत ही टेस्टी फिलिंग बनेगा, एक बार बना के ज़रूर से देखिए। और यहाँ पे हम एक चटनी बना लेते हैं। तो मैंने 3 टेबलस्पून मेयोनीज़ लिया है और 2 टेबलस्पून टोमेटो केचप लिया है। 1/4 टीस्पून गार्लिक का पेस्ट डाला है, 1 टीस्पून ओरेगानो डाला है, या मिक्सअप डाल दीजिए और थोड़ा सा नमक, चुटकी भर ही नमक डालिए। इन सबको अच्छे से मिला लीजिए। ये आपकी मेयोनीज़ बनके तैयार हो गई है। यहाँ पे 1 कप मैंने बेसन लिया है, उसमें 2 टेबलस्पून चावल का आटा डाला है। अगर चावल का आटा नहीं है तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। ज़रूरत के अनुसार नमक डाल दीजिए, मिक्स हर्ब 1 टीस्पून डाल दीजिए और 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल दीजिए। इन सबको अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसका एक पेस्ट बनाना है, पकोड़े जैसा घोल बनाना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और लम्स नहीं रहे ऐसे हम पकोड़े का घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो इसमें बेसन आप कोई भी ले सकते हो। इनको रख दीजिए साइड पे। यहाँ पे हम ब्रेड ले लेते हैं। चाहे तो आप ब्रेड की किनारी कट कर सकते हैं, पर बिल्कुल यहाँ पे ज़रूरत नहीं है कट करने की। तो जो अभी मेयोनीज़ का मिक्सचर बनाया ना, वो हम पहले ब्रेड के ऊपर फैला देते हैं। तो चारों ब्रेड के ऊपर मैंने ये मेयोनीज़ का मिक्सचर फैला दिया है। अभी जो हमने फिलिंग बनाया था पनीर वाला, वेजिटेबल वाला, वो डाल देंगे इसके अंदर। जितना आप भर सकते हैं उतना अच्छे से इसको फिल कर दीजिए। इसके बाद ऊपर जो हम ब्रेड रखने वाले हैं वो ब्रेड पे भी मैंने मेयोनीज़ का ही मिक्सचर लगा दिया है। इसको ऊपर रख के अच्छे से दबा दीजिए और इवनली प्रेस हो जाए ये बात का खास ख्याल रखिए। अभी ब्रेड के 4 टुकड़े करने हैं, तो बीच में से दोनों साइड से हम कट लगा देंगे।
तो यहाँ पे इक्वली ही ब्रेड के सैंडविच के चारों टुकड़े हो जाएंगे। अभी एक एक टुकड़े को हमें अंदर से फिलिंग निकले नहीं ना, ऐसे हल्के हाथ से अलग कर देना है। अभी आते हैं हम बैटर की ओर। तो हमने जो बैटर बनाया है बेसन का, उसको पहले अच्छे से मिला लीजिए फिर से एक बार, और इसके अंदर 2 टीस्पून गरम गरम ऑयल डाल दीजिए। जो आप तलने वाले हैं वो ही ऑयल आप इसमें डाल दीजिए और एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अभी जो हमने ब्रेड वाला फिलिंग बनाया था उसको डिप कर दीजिए और ऊपर चम्मच से बेसन इस तरह से लगा दीजिए ताकि कहीं पे भी जगह नहीं रह जाए। अभी एक एक को इस तरह से हल्के हाथ से लेके तल लीजिए। ये बात का खास ख्याल रखें कि ब्रेड को आप जब भी तलना हो तभी बेसन के अंदर डालें, उससे पहले डाल के नहीं रखें, नहीं तो ब्रेड सारा मॉइस्चर पी जाएंगी। इसको अच्छे से तल लीजिए। तो मीडियम तेल के ऊपर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसको तल लेना है। और झटपट से ये तल के तैयार हो जाती है। स्पेशली बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा फ्रैंकी का मसाला छिड़क दिया है, या फिर आप चाट मसाला भी इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हो और ऐसे भी दे सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगेगा। और जो हमने मेयोनीज़ का फिलिंग बनाया ना, उसके साथ आप बच्चों को देंगे ना तो बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कीजिए और मेरे कहने पर एक बार ये lunch box बना लीजिए।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कीजिए और प्लीज़ एक बार मेरे कहने पर ये recipe बना लीजिए।
Thank you so much for watching.